Hello students, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ की वर्कशीट वीक 14 क्लास फोर्थ की मैं यहाँ बात कर रही हूँ, चैप्टर 14 आर नेबरिंग कंट्रीज़। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और तभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों क्वेश्चन नंबर वन है, name our neighbouring countries with their capital. बच्चों हमारी नेबरिंग कंट्रीज़ कौन-कौन सी है, उनके नाम हमें यहाँ पे लिखने हैं उनकी कैपिटल के साथ। नेपाल, नेपाल की कैपिटल है काठमांडू। सेकंड है बच्चों चाइना, चाइना की कैपिटल है बीजिंग। नेक्स्ट है बच्चों भूटान, भूटान की कैपिटल क्या है बच्चों? थिम्फू। नेक्स्ट है बच्चों म्यांमार, इसकी कैपिटल है नेपिड्यू। बांग्लादेश, बांग्लादेश की है बच्चों ढाका। श्रीलंका, श्रीलंका की कैपिटल क्या है बच्चों? श्रीलंका की है कोलंबो। पाकिस्तान, पाकिस्तान की कैपिटल है इस्लामाबाद। और बच्चों एक और हमारी नेबरिंग कंट्री है जिसका नाम है अफ़गानिस्तान, ठीक है, तो उसका भी आप यहाँ नाम लिखेंगे और इसकी कैपिटल है Kabul. Okay, next question number two, with the help of your text book write the name of the countries according to the statement given below. Tiger of this country are known as royal Bengal tiger in the world. बच्चों कौन सी कंट्री के जो टाइगर्स हैं उन्हें रॉयल बंगाल टाइगर के नाम से जाना जाता है? तो ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश के बच्चों टाइगर्स को रॉयल बंगाल टाइगर कहा जाता है। This country is popularly known as pearl of the east. बच्चों पर्ल ऑफ द ईस्ट किसको बोला जाता है? श्रीलंका। नेक्स्ट बच्चों sheep, goat and yaks are reared in grassland near river of this country. तो बच्चों ऐसी कौन सी कंट्री है जहाँ पे शीप, गॉट और याक्स को, अ, चराया जाता है नदियों के पास? तो बच्चों ये है भूटान। ओके, नेक्स्ट है बच्चों the famous pass Bolan and Khyber are situated in this country. तो बच्चों ये कौन सी कंट्री है जहाँ पे ये सिचुएटेड है? ये है पाकिस्तान। नेक्स्ट है बच्चों this country has the highest Mount Everest of the world. बच्चों सबसे हाईएस्ट माउंट एवरेस्ट वर्ल्ड का कहाँ है? Nepal. Question three, fill different colour in the neighbouring countries of India in the following outline map. अब देखिए बच्चों हमें ये मैप दिया गया है, इनमें हमें हमारे जो भी नेबरिंग कंट्रीज़ हैं उनके यहाँ पे कलर करके नेम लिखने हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं।
तो देखिए बच्चों, ये हमारा है अफ़गानिस्तान, ठीक है, ये हमारी नेबरिंग कंट्री है। ये है हमारा पाकिस्तान, ये है नेपाल, ये है चाइना। बच्चों ये हमारा भूटान, ये है बांग्लादेश, ये है हमारा म्यांमार और ये है हमारा श्रीलंका। तो ये हमारी सभी इंडिया की नेबरिंग कंट्रीज़ है, ठीक है। तो इस तरह आप सभी को ये सॉल्व करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिख कर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching the video. Have a nice day students.